नमस्कार भाइयों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल MDL information में। भाइयों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं pm awas Yojana के अंतर्गत कितना पैसा मिलता है, चाहे वो sahari awas Yojana हो चाहे ग्रामीण awas Yojana हो। बहुत सारे भाइयों का एक कमेंट रहता है कि आज साढ़े तीन लाख awas Yojana का लाभ मिलता है। तो जी हाँ भाइयों, मैं आपको ये भी जानकारी दूंगा कि कितना awas Yojana का पैसा पूरी पूरी तरीके से हर एक राज्य में कितना पैसा सक्षम करता है गवर्नमेंट सभी लाभार्थियों के लिए, चाहे वो शहरी हो चाहे ग्रामीण हो। तो भाइयों, बहुत सारे ऐसे लाभार्थी हैं जिनको अभी भी ये डाउट बना है। आज की वीडियो है, इस वीडियो में मैं आपको क्लियर कर दूंगा pm awas Yojana के अंतर्गत जो लाभार्थी होते हैं, जिनका नाम लिस्ट में आता है, उनको कितना पैसा दिया जाता है। और बहुत सारे भाइयों का ये डाउट होता है कि जो awas Yojana के लिए सक्षम की जाती राशियाँ हैं उसमें कहीं पैसा देना पड़ता है या फिर जो हम लोगों को awas Yojana का लाभ मिल रहा है उसको कहीं वापस देना पड़ेगा कि नहीं। या फिर बहुत सारे ऐसे भाई हैं जिनके मन में अभी भी दुविधा है कि जो हमको ढाई लाख रुपए मिल रहा है, साढ़े तीन लाख मिल रहा है, एक लाख बीस हज़ार मिल रहा है, और भी जो राशियां हैं पाँच लाख, चार लाख, तीन लाख, ये सभी राशियों को वापस करनी पड़ेगी कि नहीं, यानी ये पैसों को वापस करना पड़ेगा कि नहीं, चाहे वो किस्त बाई किस्त हो या फिर एक साथ हो। अभी जो आपके मन में असमंजसताएं हैं उस सबको मैं क्लियर कर दूंगा आज की वीडियो में। तो सबसे पहले इतना जान लीजिए, जिन दोनों लोगों को awas Yojana की सूची में जोड़ा जाता है उन सभी लोगों के लिए आवास के तरफ से, यानी जो आवास का केंद्र है भाइयों, आवास ऑफिस है जो है डूडा। जी हाँ भाइयों, आवास ऑफिस जो है वो डूडा है। आप लोग जाते होंगे डूडा ऑफिस पर अपना सारा काम करवाते हैं होंगे। डूडा ऑफिस में जाएंगे और वहाँ पर आप लोगों को सारी जानकारी मिल जाएंगी awas Yojana से संबंधित। चाहे आप किसी भी राज्य से होंगे, देखिए हर एक राज्य में ऑफिस अलग अलग है, लेकिन नाम डूडा ऑफिस ही है। अब बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जहां पर अलग अलग कैटेगरी में किसी में डीपीआर बनता है, कहीं कहीं फेज बनता है और कहीं कहीं क्लास की सुविधा उपलब्ध है। तो ये जो आवास के सेक्शन की प्रक्रिया है, इसके अंतर्गत सभी लोगों को पैसे सभी को मिलते हैं, बस किसी किसी को लोगों को ज़्यादा मिलता है और कहीं कहीं पर कम मिलता है। तो आज की जो वीडियो इसके बारे में बताऊंगा कि कितना लोगों को पैसा और कब कब मिलता है और कैसे कैसे और कितना पैसा मिलता है। सबसे पहले आप लोग जान लीजिए, जो pm awas Yojana का पैसा भाइयों वो तीन किस्तों में आता है। जी हाँ भाइयों, तीन किस्तों में आता है। तीन किस्तों में pradhanmantri awas yojana का पैसा आता है। कहीं कहीं भाइयों चार किस्त में आती है, तीन से और चार किस्त के बीच में आता है पैसा। अब वो जो चार किस्त, अब वो जो चौथी किस्त है वो कौन सी होती है, इसके बारे में मैं आपको वीडियो में बहुत ही डिटेल से बताऊंगा। और आपको एक छोटी सी अच्छी जानकारी देना चाहूँगा भाइयों, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग जानते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी बात है, नहीं जानते हैं तो वीडियो पूरा देखिए भाइयों, आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग लगेगा। आप लोग ग्रामीण awas Yojana का पैसा जान लीजिए भाइयों, फिर मैं sahari awas Yojana का बताता हूँ। देखिए, ग्रामीण awas Yojana में एक लाख बीस हज़ार रुपये, जी हाँ भाइयों, एक लाख बीस हज़ार रुपये, और कहीं कहीं पे भाइयों एक लाख तीस हज़ार रुपये है। कितना है? एक लाख तीस हज़ार रुपये। और ये कहाँ मिलता है ये भी जान लीजिए, मैं आपको बताता हूँ। ये जो बाहुल्य यानी जो कटीली क्षेत्र होते हैं, जो पहाड़ी क्षेत्र होते हैं, वहाँ पर ये awas Yojana का जो एक लाख तीस हज़ार की जो राशि होती है वहाँ सेक्शन की जाती है। जी हाँ भाइयों, एक लाख तीस हज़ार की जो राशि होती है वहाँ पर सेक्शन की जाती है। जहाँ पर बाहुल्य क्षेत्र होते हैं, यानी जो पहाड़ी इलाके होते हैं जहाँ पर पानी उनी की समस्या होती है, जहाँ पर पहाड़ी क्षेत्र होते हैं, जहाँ बारिश ज़्यादा होती है, वहाँ पर वो लोगों को ज़्यादा पैसा दिया जाता है क्योंकि वो जो फाउंडेशन की प्रक्रिया होती है उसको मजबूत बना सकें। अब भाइयों बात करते हैं जो शहरी awas Yojana के लिए पैसा कितना मिलता है। अब इतना जान लीजिए, sahari awas Yojana के लिए दो कैटेगरी में पैसा डिवाइड किया गया है। वास्तव में तो ऐसा है कि वहाँ पर जो प्रक्रिया है sahari awas Yojana के लिए सभी के लिए अलग अलग कैटेगरी में निर्धारित किया गया है। क्या पहले क्या है, एक बीएलसी के तहत मिलता है पैसा, एक है आईएसएसआर प्रोजेक्ट के तहत मिलता है, यानी आई I S S R इसके प्रोजेक्ट के अनुसार मिलता है। देखिए दो प्रोजेक्ट के अनुसार पैसा सभी को भेजा जाता है। ये जो I S S R project है इसकी कैटेगरी अलग होती है और जो बी एल सी होती है भाइयों, B L C beneficiary led construction, इसकी कैटेगरी अलग होती है सभी लोगों के लिए। तो यहाँ पर जो awas Yojana का पैसा होता है कितना मिलता है, मैं आपको इसमें सिर्फ बी एल सी की क्लियर करूंगा। अगली वीडियो जो होगी उसमें मैं I S S R का क्लियर कर दूंगा, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी होगी, जैसे पंद्रह बीस मिनट की हो जाएगी, आप लोगों को बोरियत होगा। तो इतना जान लीजिए पहले क्या मिलता है शहरी आवास, तो अब इतना जाने भाइयों sahari awas Yojana का जो पैसा मिलता है वो कितना मिलता है। देखिए ढाई लाख रुपए मिलता है awas Yojana के लिए। जी हाँ भाइयों, ढाई लाख रुपए awas Yojana जो मुहैया कराती है गवर्नमेंट, वो होता है ढाई लाख रुपए। अब ढाई लाख रुपए में कितना पैसा आपको मिलता है ये भी जान लीजिए। तो ढाई लाख रुपए में भाइयों पूरे की पूरे ढाई लाख रुपए आपके अकाउंट में ट्रांसफर होती है, एक भी रुपए कहीं नहीं जाती है और किसी को देना भी नहीं होता है। वैसे तो बहुत सारे बिचौलिया होते हैं सब काम के लिए, लेकिन मैं आपको बताऊंगा आगे चल के। इतना ढाई लाख रुपए आपको मिल जाता है, सबके अकाउंट में आ जाता है। अब आपकी मर्जी, आप क्या करते हो, उसका घर बनवाते हैं, क्या करते हो, आपकी जिम्मेदारी है। इसमें जो जेई होते हैं वो बारी बारी से निरीक्षण करवाते हैं, यानी बारी बारी से आकर निरीक्षण करते हैं और जियो टैगिंग की प्रक्रिया को मुहैया करवाते हैं, यानी जियो टैगिंग की प्रक्रिया को आगे बढ़ाते रहते हैं। ये जो फेज होता है, लगभग जो फेज होता है, मुझे जहाँ तक पता है फेज के कैटेगरी में आते हैं साढ़े तीन लाख रुपए। ये जो साढ़े तीन लाख रुपए आता है दोस्तों, ये गुजरात के लिए होता है। जी हाँ भाई, गुजरात राज्य के लिए है, साढ़े तीन लाख रुपए है। गुजरात में साढ़े तीन लाख रुपए मिलता है। और सभी अन्य राज्यों में भी एक दो ऐसे राज्य हैं जहाँ पर साढ़े तीन लाख मिलता है, लेकिन कुछ ऐसे राज्य हैं जहाँ पर ढाई लाख रुपए मिलते हैं। अब जो साढ़े तीन लाख रुपए का प्रोजेक्ट है, मैंने बताया था कि अभी मैंने आगे बताया भाइयों कि कहीं कहीं पे तीन और कहीं कहीं पे चार किस्तें आती हैं। अभी जो चौथी किस्त होती है, देखिए इसके बारे में आप जान लीजिए। देखिए पहली किस्त होती है सभी को, चलिए पूरी जानकारी देता हूँ किस्त के बारे में। पहली किस्त होती है पचास हज़ार रुपये। जी हाँ भाइयों, पहली किस्त पचास हज़ार, दूसरी किस्त एक लाख पचास हज़ार, तो हो गए पूरे टोटल दो लाख रुपए हो गए आपके।
अब बात करते हैं जो एक लास्ट किस्त बचती है वो है पचास हज़ार रुपये की। जहां पर नॉर्मली ढाई लाख रुपए मिलता है वहां पर ये प्रक्रिया चलती है, तीन किस्तों में पैसा आता है जहां पर ढाई लाख रुपए मिलते हैं। अब जहां पर साढ़े तीन लाख रुपए मिलते हैं उनकी क्या प्रक्रिया है जान लीजिए। सबसे पहले एक लाख रुपए मिलेगा, दोबारा भाइयों आपको डेढ़ लाख रुपए मिलेगा और लास्ट में भाइयों आपको एक लाख रुपए मिलेगा। यानी तीन किस्तों में यहाँ पर डिवाइड किया गया पैसा, तो हो गए साढ़े तीन लाख रुपए। pradhanmantri awas yojana के अंतर्गत जितने लाभार्थी में नाम में चयनित होते हैं, यानी जितने आवास के लिए चयनित होते हैं, उन सभी के लिए साढ़े तीन लाख रुपए की राशि निर्धारित की गई है गुजरात राज्य के लिए। बाकी अन्य बाकी अन्य राज्यों में ढाई लाख रुपए निर्धारित हुआ है अभी तक pradhanmantri awas yojana के लिए। और I S S R project का जो नियम कानून है उसको मैं आगे बताऊंगा आपको कि उसके अंतर्गत कैसा क्या होता है और प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के अंतर्गत आपको कैसे awas Yojana का लाभ लेना है। तो हमारे चैनल MDL information से जुड़ते रहिए भाइयों, आगे चल के आपको बहुत सारा बेनिफिट दूंगा। और मैं आपको बता दूं, pradhanmantri awas yojana के अंतर्गत जितने लाभार्थी हैं जिनका नाम सेक्शन किया गया है pradhanmantri awas yojana के अंतर्गत, उन सभी को इस मार्च के महीने में बहुत सारे लाभार्थियों को पैसा भेजा जाएगा। अब ये नहीं है भाइयों कि सभी लोगों को पैसा भेजा जाएगा, लेकिन जितने बकाये बाकी हैं, जितने लोगों का जियो टैगिंग प्रक्रिया कंप्लीट है, उन सभी को उम्मीद है कि पैसे इस महीने के लास्ट तक भेजे जाएंगे। तो चलिए भाइयों, आज के लिए बस इतना ही। जानकारी अच्छी लगी हुई तो वीडियो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे कि आपको awas Yojana समझ डायरेक्ट अपडेट मिल पाए। धन्यवाद भाइयों।